Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। In today's video lecture we will study in detail about the disease giardiasis. Giardiasis को दूसरे टर्म में हम कहें तो PARASITIC DISEASE भी कहा जाता है उसको, and it is also called a beaver fever. तो ये डिसीज के बारे में हम डिटेल में स्टडी करेंगे कि उसके होने के कारण, कि जो हम कहते हैं CAUSES, उसके SIGN एंड SYMPTOMS एंड कौन से मेडिकेशंस वगैरह हम यूज़ करते हैं टू ट्रीट दिस कंडीशन, ये सभी के बारे में हम ये वीडियो लेक्चर में स्टडी करेंगे। तो expert lecture by Amar sir, Mister Amar M Rawal, assistant professor, founder of PharmaRocks. Thank you friends for be in a 1 lakh family of PharmaRocks. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, एक्सेस करिए study material, test series, video lecture on app PharmaRocks. अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो डाउनलोड करिए Android app from Google Play Store, और अगर आपके पास आईफोन है तो डाउनलोड करिए app from the app store. Links हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। तो सबसे पहले समझिए डिसीज GIARDIASIS के बारे में। तो giardiasis popularly known as a beaver fever. तो ये पॉइंट अच्छे से याद रखना है आपको कि ये डिसीज की जो सिनोनिम्स हम कहे कि पॉपुलरली इसको BEAVER FEVER भी कहा जाता है and it is a parasitic disease. तो यहाँ पे जो हम देख रहे, रहे हैं डायग्राम के अंदर कि ये जो हमें parasites देखने को मिल रहे हैं डायग्राम के अंदर, तो ये parasites जो है उस उनका जो नाम है वो है जिआर्डिया। ये समझिए कि उनका जो नाम है वो है Giardia duodenalis. Giardia duodenalis also known as a Giardia lamblia and Giardia intestinalis. तो ये जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म हम कहे, parasites जो कहे, तो स्पेशली अफेक्ट करते हैं इंटेस्टाइन को, कि हमारा जो इंटेस्टाइन का जो पोर्शन है उसको ये स्पेशली अफेक्ट करते हैं। About 10% of this, uh, those infected have a no symptoms. When symptoms occur, they may include the diarrhea, abdominal pain and weight loss. तो जो GIARDIASIS जो डिसीज है उसके लिए जो मेन कॉजेटिव माइक्रो ऑर्गेनिज्म हम कहें तो दैट इज जिआर्डिया डिओडिनालिस। उसके दूसरे जो स्पीसीज है वो है Giardia lamblia और जिआर्डिया इंटेस्टाइनालिस। तो ये पॉइंट आपको अच्छे से याद रखना है। उसके अलावा उसका जो दूसरा नाम है दैट इज BEAVER FEVER.
ये पॉइंट आपके माइंड में हमेशा फिक्स रखना है because ये पॉइंट आपके लिए इम्पोर्टेंट है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के लिए। तो BEAVER FEVER की जो एमसीक्यू के लिए आपके लिए है पिन पॉइंट, एमसीक्यू का मेन पिन पॉइंट है कि जो आपको अच्छे से याद रखना है। तो GIARDIASIS की PARASITIC DISEASE एक टाइप की है और स्पेशली जो जियार्डिया बैक्टीरिया सॉरी जियार्डिया जो parasites है उनके कारण होता है, जिसके कारण उसको PARASITIC DISEASE भी कहा जाता है। तो उसके CAUSES देखें तो giardiasis is diarrheal disease caused by the microscopic parasite Giardia. तो यहाँ पे जो हम डायग्राम के अंदर जियार्डिया जो है वो देख सकते हैं, here is that Giardia. तो ये जियार्डिया का आप स्ट्रक्चर देखेंगे तो यहाँ पे उसका प्रेजेंट है, न्यूक्लियस प्रेजेंट है। फिर न्यूक्लियस के पास आपको देखने को मिल रहा है उसका वेंट्रल डिस्क, बजल बॉडीज उसकी देख सकते हैं आप, एंटेरियर फ्लैजेला आप देख सकते हैं कि जो फ्लैजेला है वो एक एंटेरियर फ्लैजेला है। फिर दूसरी जो फ्लैजेला वो है कॉडल फ्लैजेला कहा जाता है। सेंटर में उसकी मीडियन बॉडी है। फिर ये साइड में पोस्टेरियर फ्लैजेला भी प्रेजेंट है एंड वेंट्रल फ्लैजेला। तो माइक्रोबायोलॉजी में हम पढ़ते हैं कि जो फ्लैजेला होते हैं वो स्पेशली किसी भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म के मूवमेंट के लिए दी होती है। तो सेम लाइक that जो पैरासाइट जियार्डिया है उनके अंदर भी जो अलग-अलग हम ये फ्लैजेलास देख रहे हैं वो फ्लैजेला स्पेशली उसको मूवमेंट के अंदर हेल्प करती है। सेंटर में उसका अच्छा एक न्यूक्लियस है, मीडियन बॉडी है और बजल बॉडीज भी उसके पास प्रेजेंट है। तो parasite is an organism that feeds off another to survive. कि ये parasites क्या करते हैं, होस्ट बॉडी को यूज करते हैं अपने सर्वाइवल के लिए। कि समझो कि आपके इंटेस्टाइन के अंदर ये प्रेजेंट है तो इंटेस्टाइन में से जो न्यूट्रिशंस वगैरह जो है वो ये एब्जॉर्ब करेंगे और अपना जो न्यूट्रिशंस अपने अंदर खींच लेंगे और जिनके कारण हम ऐसे कहेंगे कि ये जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो होस्ट बॉडी पर डिपेंड रहते हैं फॉर सर्वाइवल। कि यहाँ पे लिखा है कि parasite is an organism that feeds off of another to survive.
Once a person or animal, for example cat, dog, cattle, deer and beavers has been infected with Giardia, the parasite lives in the intestine and is passes in feces. कि जो एनिमल्स के जो फीसिस होते हैं उसके थ्रू वो पास हो जाते हैं, बाहर निकल जाते हैं, एक्सपेल आउट होते हैं, बट उनके इंटेस्टाइन के अंदर ये अच्छे से अपना गुजारा करते हैं कि वहाँ पे ये इंटेस्टाइन में से ही प्रॉपर अपना न्यूट्रिशनल खींच लेंगे कि जो भी एनिमल की समझो कि कोई ह्यूमन बॉडी में है, कोई एनिमल्स के अंदर है, तो ये जो parasites है वो उनकी जो होस्ट बॉडी होती है, होस्ट बॉडी में से अपटेक करते हैं न्यूट्रिशन, अपटेक द न्यूट्रिशंस। और उसी के लिए आप देखिए यहाँ पे उसका जो न्यूक्लियस और ये जो वेंट्रल डिस्क हम देखें, ये अलग अलग फ्लैजेलास देखें, तो स्पेशली वो समझो कि जिस जगह पे वो अटैच हो जाते हैं वहाँ पे अटैच होके ये फ्लैजेलास एज वेल एज जो उसकी मीडियन बॉडी है उसको यूज़ करके न्यूट्रिशंस भी अपने अंदर खींच लेते हैं और जिनके कारण उनका हो जाता है अच्छे से गुजारा, की जिसको हम कहते हैं सर्वाइवल। और ये आपकी बॉडी में से एक्सपेल आउट होते हैं, पासिस इन ए फीसिस। तो अब समझो ये कि ऐसे फीसिस के आप कांटेक्ट में आते हैं कि जो एनिमल इस टाइप के जियार्डिया बैक्टीरिया या फिर जियार्डिया जो parasites हम कहते हैं उससे इन्फेक्टेड हुआ है, तो समझो कि ऐसे इन्फेक्टेड एनिमल के कांटेक्ट में समझो कि आप भी आते हैं तो भी आपको जो है वो GIARDIASIS हो सकता है। तो ये समझो कि ये फीसिस ने वाटर कॉन्टामिनेटेड किया है, फूड कॉन्टामिनेटेड किया है, या फिर और दूसरे टर्म्स में हम देखें कि डायरेक्टली आप इस टाइप के कोई फीसिस के या फिर एनिमल के जो डिस्चार्ज है उसके कांटेक्ट में आप आते हैं तो आगे जाके आपको भी GIARDIASIS का इन्फेक्शन होने के चांसेस हो जाते हैं। तो अब जानते हैं उसके SIGN एंड SYMPTOMS के, समझो कि किसी को GIARDIASIS होता है या फिर जियार्डिया parasites का इन्फेक्शन होता है, तो सबसे पहला जो SIGN एंड SYMPTOMS डेवलप होता है that is watery diarrhoea. कि diarrhoea के अंदर की जो स्टूल के अंदर वाटर लेवल, स्टूल के अंदर जो हम कहें वाटर लेवल काफ़ी हाई होता है, तो जिसको हम कह सकते हैं watery diarrhoea. Sometimes foul smelling diarrhoea that may be alternate with soft and greasy stool.
कि समझो कि स्टूल आपका सॉफ्ट होगा या फिर ग्रेसी होगा, बट कंडीशन ये है कि यहाँ पे फाउल स्मेलिंग, कि जो स्मेलिंग जो होगी वो काफ़ी फाउल स्मेलिंग रहेगी, अनप्लीजेंट जो हम ऑर्डर्स कहते हैं, स्मेल्स कहते हैं, वैसा स्मेल रहेगा ऑफ ए स्टूल। तीसरा हम देखें तो फटीग और मैलेस, कि यहाँ पे जो हम देख सकते हैं कि जैसे पर्सन की बैटरी लो हो जाता है, थकान होती है बहुत सारी, कि जब आप फुल चार्ज होते हैं ऐसी कंडीशन कि आप अच्छे से हेल्दी है without any type of fatigue, but जब आपको थकान होती है तो उस वक्त ऐसी कंडीशन प्रोड्यूस होती है। तो यहाँ पे क्या है कि आपको स्टूल के अंदर वाटर लॉस होता है और उसके कारण पेशेंट के जो what stool के साथ वाटर जाता है और ये वाटर के अंदर लॉस होते हैं इलेक्ट्रोलाइट्स कि सेम जैसे diarrhea के अंदर हम देखते हैं कि इलेक्ट्रोलाइट्स लॉस होते हैं, तो यहाँ पे भी पेशेंट के इलेक्ट्रोलाइट्स लॉस होते हैं, एज वेल एज स्टूल जो है वो काफ़ी वाटरी हो जाता है, साथ ही साथ एब्डोमिनल क्रैम्प्स भी रहते हैं पेशेंट को, ब्लोटिंग भी रहता है, फिर गैस और फ्लैटुलेंस की कंडीशन प्रोड्यूस होती है, नोजिया वॉमिटिंग होता है एंड weight loss होता है। तो ये सब SIGN एंड SYMPTOMS जो है वो डेवलप होते हैं GIARDIASIS के अंदर। DIAGNOSIS हम देखें तो to help the diagnosis of Giardia your doctor is likely to test a sample of your stool. तो यहाँ पे स्टूल एग्जामिनेशन या फिर सैंपल ऑफ स्टूल वो कलेक्ट करके उसके अच्छे से स्टडी की जाती है। For accuracy you may ask to submit several stool samples collected over a period of days, कि दो तीन अलग अलग दिन के आपके स्टूल सैंपल भी कलेक्ट किए जाते हैं और उसको लेबोरेटरी के अंदर अच्छे से एग्जामाइन किया जाता है। तो यहाँ पे समझिए फर्स्ट स्टेप की कलेक्ट द स्टूल सैंपल, उसके बाद centrifuge the centrifuge to separates parasites and ova, sample is added to slide with contrast dye and the technician then look at the sample under the microscope. The technician is looking for the parasites and full size parasites के कौन से टाइप के parasites प्रेजेंट है वो अच्छे से चेक करेंगे। तो सबसे पहले जो स्टेप है तो आपका स्टूल सैंपल कलेक्ट करना। सेकंड स्टेप में सेंट्रीफ्यूगेशन कर दिया जाता है कि जिसके कारण parasites एंड ओवा सभी को हम सेपरेट कर सकें। फिर जो भी आपका जो पैरासाइट आपने सेपरेट कर लिए है सेंट्रीफ्यूगेशन के बाद, उनको थर्ड स्टेप के अंदर डाई यूज़ करके क्या किया जाता है, उनको स्टेन किया जाता है।
स्टेनिंग करने के कारण क्या हो कि वो आप अंडर द माइक्रोस्कोप उनको अच्छे से चेक कर पाओगे और फिर फोर्थ स्टेप के अंदर ये अंडर द माइक्रोस्कोप आप वो parasites की अच्छे से करते हैं स्टडी। तो इस तरह से GIARDIASIS का होता है DIAGNOSIS. तो स्पेशली ये जो प्रॉब्लम है रिलेटेड टू है इंटेस्टाइनल parasites, समझिए इंटेस्टाइनल parasites, और ये parasites के कारण यूजुअली diarrhea ही होता है। तो इसके अंदर कोई ब्लड टेस्ट करने की ज़रूरत नहीं रहती, बिकॉज ये जो parasites है वो प्रेजेंट होते हैं आपके इंटेस्टाइन के अंदर, और जो इंटेस्टाइन के हम जो डिस्चार्ज देखें तो स्पेशली ये वही है, स्टूल है। तो स्टूल एग्जामिनेशन से ही ये कंफर्म होता है डिसीज GIARDIASIS. अब बात करते हैं इसके TREATMENT के बारे में। तो several drugs can be used to treat the Giardia infection that are the effective treatments include the metronidazole, tinidazole and nitazoxanide. तो यहाँ पे समझिए कि जो पॉपुलर मेडिकेशन है कि जो सबसे अच्छी इफेक्टिव है तो उसके अंदर metronidazole काफ़ी इफेक्टिव रहता है, tinidazole एंड nitazoxanide. तो nitazoxanide की यहाँ पे टैबलेट्स हम देख सकते हैं 500 mg स्ट्रेंथ के अंदर, एज वेल एज metronidazole के भी टैबलेट हम देख सकते हैं। फिर alternative to this medications include the paromomycin, quinacrine and furazolidone. तो ये अल्टरनेटिव्स है कि समझो कि ये तीन मेडिकेशन से पेशेंट को ठीक नहीं होता। सबसे पहले आप ट्राई करते हैं metronidazole, उससे नहीं होता तो आप tinidazole ट्राई करेंगे, उससे भी नहीं होता तो फिर nitazoxanide, और फिर ये तीन भी इफेक्टिव साबित नहीं होते तो फिर ये अल्टरनेटिव मेडिकेशन हम ट्राई कर सकते हैं। तो metronidazole से कैसे TREATMENT करें पेशेंट की, तो metronidazole 200 mg TDS और चिल्ड्रन के अंदर 50 mg पर केजी पर डे उसकी स्ट्रेंथ है फॉर 7 डेज और 2 ग्राम डेली फॉर 3 डेज। कि अगर समझो कि 3 दिन तक ही आपको TREATMENT करनी है तो डेली पेशेंट को 2 ग्राम जितना डोज देना होगा या फिर 200 mg TDS। तो यहाँ पे TDS का मतलब होगा टर इन डाई सुमेंडम, मतलब कि 3 टाइम्स अ डे। इसका मतलब होगा 3 टाइम्स अ डे कि दिन में आपको ये देना है 3 टाइम्स।
फिर देखिए tinidazole या फिर secnidazole, तो उसके डोजेज हम समझे तो टू ग्राम सिंगल डोज और point six gram daily dose for seven days. तीसरा जो ऑप्शन है हमारे पास वो है nitazoxanide कि 500 हंड्रेड एम जी चिल्ड्रन के अंदर 7.5 point five M G पर के जी बॉडी वेट के अकॉर्डिंग टू बीडी मतलब कि bis in die two times a day, BD मतलब कि bis in die two times a day और तीन दिन तक। तो इस तरह से होगा nitazoxanide का और TREATMENT फॉर GIARDIASIS. फिर समझते हैं पावरफुल मेडिकेशन एक और, वो है Quiniodochlor, तो 250 fifty M G T D S for seven days. Ter in die sumendum that means three times a day, that means three times a day for seven days. और डोजिंग उसका होगा 250 fifty एम जी। तो अलग अलग डोजेज में अवेलेबल होता है। यहाँ पे देख सकते हैं 125 एम जी। उसी तरह से उसके दूसरे वर्जन्स भी अवेलेबल होते हैं कि जिसके अंदर डोजिंग जो है उसका 250 fifty एम जी भी अवेलेबल होता है। तो उसके ब्रांड नेम देखें तो यहाँ पे एंटेरो क्विनॉर है और यहाँ पे एंटेरो क्विनॉल। तो काफ़ी ये पॉपुलर मेडिकेशन है कि जो इस टाइप के जो parasites के कारण जब इन्फेक्शंस होते हैं इंटेस्टाइन के अंदर तो उसमें ये यूज़ होती है। फिर furazolidone हम देखें तो 100 M G T D S five to seven days और फ्यूरोक्सोन 100 एम जी टैबलेट और 25 five M G पर फाइव एम एल सस्पेंशन। तो 100 एम जी का भी उसके अंदर ऑप्शन है, एज वेल एज उसका जो सस्पेंशन है उसका भी यहाँ पे ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है कि फ्यूरोक्सोन की जो टैबलेट या फिर फ्यूरा एमडीसी की जिसके अंदर कॉम्बिनेशन में metronidazole, furazolidone and dicyclomine hydrochloride combination के अंदर अवेलेबल है। तो डाइसाइक्लोमिन हाइड्रोक्लोराइड इसलिए कि जब एब्डोमिनल क्रैम्प भी एक symptoms है तो ये सिम्टम इससे क्योर हो जाता है। Furazolidone और metronidazole की जो स्पेशली काम करेंगे कि जो इंटेस्टाइनल parasites है उनको आपके बॉडी में से एक्सपेल आउट करवाने का काम करेगा। और बाकी जो सिम्टम बेस हम TREATMENT की बात करते हैं तो साथ में ये मेडिकेशंस के साथ कॉम्बिनेशन में जो symptoms है कि समझो कि वॉमिटिंग है तो उस वक्त आप एंटीमेटिक्स भी दे सकते हैं पेशेंट को। उसके अलावा समझो कि एब्डोमिनल क्रैम्प है तो क्रैम्प का भी दे सकते हैं मेडिकेशंस। फीवर जैसा लग रहा है तो उसको फीवर के symptoms रिड्यूस करने के लिए पैरासीटामोल वगैरह भी दे सकते हैं। तो ये मेडिकेशन की जो स्पेशल मेडिकेशंस की जो इंटेस्टाइनल parasites है कि जो जिआर्डिया है उसको बॉडी में से एक्सपेल आउट करवाने का काम करेगी और बाकी सिम्टम बेस्ड मेडिकेशंस भी साथ में हम दे सकते हैं पेशेंट को कि जिसको, जिसके कारण उसको थोड़ा जो पेन वगैरह हो उससे रिलीफ मिले। तो ये था special lecture on giardiasis. So thanks friend for watching. ज़रूर से वीडियो को लाइक करिए, वैल्यूएबल कमेंट्स करिए, शेयर करिए एंड सब्सक्राइब करिए। ज्वाइन कर सकते हैं हमारे WhatsApp groups. WhatsApp helpline number है nine four two six one eight zero eight three six. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। एक्सेस कर सकते हैं study material, test series and video lecture on app PharmaRocks. So get the links in a description box. Good luck and all the best.